हे गाइस, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। बट ये SSC GD का जो नोटिफिकेशन देख के बहुत सारे बच्चे फ्रस्ट्रेट, निराश बहुत होंगे, मुझे मालूम है। क्योंकि गाइस ये नोटिफिकेशन जितने बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे कि इसमें एज रिलैक्सेशन मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, वैकेंसी इतनी होगी, ऐसा कुछ नहीं हुआ, सब कुछ अपोजिट हो गया। बस यूट्यूब पे जितने भी डेली पे डेली वीडियोस डाल रहे थे, एज रिलैक्सेशन दो साल मिलेगा, मतलब ऐसा कुछ नहीं हुआ। और बहुत सारे चालीस हज़ार वैकेंसी, ये है वैकेंसी, वो वैकेंसी, और बहुत सारे हैं जो कि महारथी दे रहे थे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ, सारा का सारा अपोजिट हो गया। इसके विषय में हम लोग आगे बात करेंगे, ठीक है। तो अब क्या ही कर सकते हैं, जो सामने है उसी को हम लोग को अभी सच मानना है, वही चीज़ है यार। नोटिफिकेशन तो आप लोग देख ही लिए होंगे, पढ़ भी लिए होंगे। तो मैं छोटे छोटे वीडियो में बहुत सारे जो आपका कन्फ्यूजन्स है, एक बात मैं और कह देना चाहता हूँ, क्योंकि वैसे मैं बहुत लेट हूँ वीडियो डालने में, बट कोई नहीं, मैं मेरा जितने भी सब्सक्राइबर है लगभग मेरे वीडियोस का वेट ज़रूर कर रहे होंगे, तो उनके लिए गाइज़ मैं आपको बता देता हूँ। देखो अभी फॉर्म बिल्कुल भी फिल मत करना, हड़बड़ा के बिल्कुल भी फिल मत करना, ठीक है। क्योंकि अभी आपके पास अच्छा खासा समय है फॉर्म भरने का, तो थोड़ा रिलैक्स हो जाओ, एक हफ्ते तक अच्छे से नोटिफिकेशन को देख लो गाइस, क्योंकि नोटिफिकेशन में बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जहाँ पे आप गलती कर दोगे, आपका डोमिसाइल वगैरह को लेकर, ठीक है, फॉर्म में जब एड्रेस डालोगे उसको लेकर, and S C S T candidate वाले के जो सर्टिफिकेट वगैरह है उससे लेकर, ठीक है। तो ये सारा का सारा डिस्कस हम लोग आगे नेक्स्ट वीडियो में कर, करते रहेंगे, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल अभी जल्दबाजी में फॉर्म फिल मत करना, मेरी बात मान लेना, ठीक है। बाकी जिसको फॉर्म फिल करना भाई तो करो, क्या दिक्कत है, कोई नहीं। बट मैं अपने सब्सक्राइबर को अपने तरीके से समझाता हूँ, इसलिए मैं मना कर रहा हूँ कि अभी फॉर्म फिल मत करना, कुछ दिन वेट कर लो, अच्छे से समझ लो, उसके बाद फिर फॉर्म फिल करना, ठीक है। क्योंकि गाइज़ अगर गलती हुआ तो ये मौका हाथ से चला जाएगा, क्योंकि गाइज़ देखो वैकेंसी भी कम दिया है इस बार, और कंपटीशन भी सोच रहे हो कहाँ जाने वाला है, ठीक है। तो चलो इस वीडियो में सबसे पहले हम एग्ज़ाम पैटर्न को देख लेते हैं, क्योंकि गाइज़ यहाँ पे एक छोटा सा चेंजेस कर दिया है, और वो सबसे ज़्यादा छोटा बोले तो क्या मेजर चेंजेस है भाई, ठीक है। इससे पहले आज तक SSC GD में ना हुआ था, तो फिलहाल अब देखते हैं क्या है पैटर्न। तो चलो वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो गाइज़ ये एसएससी का जो नोटिफिकेशन है आप लोग सब भली भांति पढ़ लिए होंगे। ये सारा जो इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ पे दिया हुआ है कि कब से कब तक आपका फॉर्म फिल होना है, और लास्ट डेट जो है आपका एप्लीकेशन फॉर्म का, ऑनलाइन एप्लीकेशन का, वो आपका इकतीस अगस्त है। एंड लास्ट पेमेंट जो है आपका थ्रू चालान या थ्रू चालान तक जो है आपका वो सितंबर सात तारीख तक दिया हुआ है, ठीक है। अब रही बात सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन अभी आपके माइंड में चलेगा कि एग्ज़ाम कब होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एसएससी मेंशन किया हुआ है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, बट अभी जो आप एक्सपेक्टेड कर सकते हो, देखो अभी आपके पास क्या है, अगस्त है, सितंबर तक जो है आपका लास्ट जो चालान है मतलब पेमेंट है वो सात सितंबर तक चलने वाला है, ठीक है। तो अगस्त, सितंबर, उसके बाद तीन मंथ और ऐड कर लो, सितंबर हो गया ना, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, तो अभी आपके पास चार पाँच मंथ है एग्ज़ाम को लेकर, ठीक है। ये मैं एक्सपेक्टेड कह रहा हूँ, ये कंफर्मेशन नहीं है, बट इतना तो आपको मान के चलना पड़ेगा क्योंकि लास्ट जो फॉर्म का जो चालान है वो आपका सितंबर में दिया हुआ है। तो सितंबर के बाद अगर तीन मंथ जोड़ोगे तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है। तो मे भी हो सकता है कि दिसंबर में आपका एग्ज़ाम लेने के चांसेस बन सकते हैं। तो इतना आपको माइंड में लेकर चलना पड़ेगा। बाकी जो है आप एसएससी जो है वो डाल ही देगा नोटिफिकेशन, ठीक है। अब टू दी पॉइंट आते हैं एग्जामिनेशन सिलेबस को लेकर और क्या चेंजेस हुए वो भी हम लोग देखेंगे, क्योंकि गाइज इस बार जो है negative marking मार दिया है, ठीक है। तो चलो आगे देख लेते हैं। तो चलो दोस्तों, सबसे पहले अब यहाँ पे ग्यारह नंबर पॉइंट देख लेते हैं, क्योंकि मैं छोटे छोटे वीडियो में आपका सारा जो है इन्फॉर्मेशन जो भी आपका डाउट है सारा क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो बिल्कुल भी ध्यान से देखो, अस्थिर होकर देखना, ठीक है। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ये तो सभी को मालूम है। और क्या क्या सिलेबस है आपका, सब्जेक्ट है, रीजनिंग है आपका, जीके है और एलिमेंट्री मैथमेटिक्स है और इंग्लिश या हिंदी, आप दोनों में से कोई एक चूज़ कर सकते हो। बाकी आपको पता है पच्चीस क्वेश्चन होगा, पच्चीस नंबर होगा और नब्बे मिनट आपको मिलने वाला है, ठीक है। डेढ़ घंटा आपको एग्जाम को मिलने वाला है, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखो अब मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे आता है। पहला तो ये है कि आपका जो इंग्लिश हिंदी में मीडियम में आपका एग्जामिनेशन का जो है वो कंडक्ट होगा लैंग्वेज। एंड ये जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना आपका, ये नंबर है। यहाँ पे क्या कह रहा है कि there will be negative marking. सबसे बड़ी बात तो ये हो गई गाइस कि अभी तक SSC GD में negative marking नहीं था, बट अब हो गया, ठीक है। तो इस बात को ध्यान से देना, ध्यान से सुन लेना कि negative marking है। पहले क्या था ना कि हाँ नहीं भी आ रहा भाई तो तुक्का मार दिया चले गए तो सही हो गया, मतलब निगेटिव नहीं होता था, अच्छा खासा नंबर सबको मिल जाता था। बट गाइज इस बार क्या है ना, negative marking है, तो थोड़ा ध्यान से धैर्य होकर अच्छे से क्वेश्चंस को मार्क करना, क्योंकि गाइज आपका एक गलती पे zero point two five marks कटने वाला है। तो इस बात का विशेष ध्यान देना। और यही जो है आपका मेजर चेंजेस हुआ है आपके एग्जाम पैटर्न में, ठीक है। एज यूजुअल बाकी जो है आपका सारा कुछ वैसा ही है, मैंने यहाँ पे नोटिफिकेशन को अच्छे से पढ़ा हुआ है। बाकी जो है आपका वो एग्जामिनेशन होगा। एंड सिलेबस की बात करें तो सिलेबस वही है आपका, कोई चेंजेस यहाँ पे नहीं है, ठीक है। मैथमेटिक्स भी आपका देख सकते हो, ये जैसा कि मैंने बहुत पहले ही वीडियो में बता चुका था, जो जो टॉपिक्स है वो वही सब सेम टॉपिक्स है। और आपका यहाँ पे इंग्लिश हिंदी में कोई आप एक सब्जेक्ट को चूज़ कर सकते हो, या तो हिंदी या तो हिंदी व्याकरण, ठीक है, या तो इंग्लिश इंग्लिश ग्रामर या फिर हिंदी व्याकरण। यहाँ पे डाउट क्लियर हो गया। अब एक पॉइंट और जुड़ गया गाइज कि जो एनसीसी किए हुए हैं ना, उनके सर्टिफिकेट के हिसाब से गाइज आपको रिटन एग्जाम में मार्क्स मिलने वाले हैं, ठीक है। तो चलो अभी वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सो गाइज यहाँ पे देखो एनसीसी होल्डर के लिए क्या कहा है यहाँ पे कि NCC certificate holder will be granted following incentive marks. तो यानी कि गाइज जिसके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है उसको इंसेंटिव मार्क्स मिलने वाला है, ठीक है। तो पहला नंबर पॉइंट देख लो, जिसके पास सी सर्टिफिकेट है उसको फाइव मार्क्स मिलने वाला है, ठीक है।
और मार्क्स जो है आपका ऐड होगा which will be added to normalise score of the candidate. तो गाइज आपका नॉर्मलाइजेशन स्कोर में ये मार्क्स जुटने वाला है। तो जिसके पास एनसीसी सर्टिफिकेट सी सर्टिफिकेट है उसको पाँच नंबर मिलेंगे, जिसके पास बी सर्टिफिकेट है उसको तीन नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे, जिसके पास ए सर्टिफिकेट है उसको दो नंबर एक्स्ट्रा मिलेंगे आपके रिटर्न वाले एग्ज़ाम में। क्लियर? तो यहाँ पे आपका एग्ज़ाम से रिलेटेड और एग्ज़ाम में क्या चेंजेस हुए हैं और एनसीसी सर्टिफिकेट का क्या बेनिफिट मिलने वाला, वो मैंने यहाँ पे आपको क्लियर कर दिया है। एंड आपका जो भी डाउट है गाइज नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो, मैं नेक्स्ट वीडियो में गाइज वो सारा डाउट जो है छोटे छोटे वीडियो में आपको कंप्लीटली दे दूंगा। अगर आप मेरे चैनल पे बिलीव करते हो, भरोसा करते हो तो ही देखना, बात बाकी गाइज बहुत सारे हैं, आप कहीं भी जाके देख सकते हो। तो गाइज जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस जरूर से कर लेना ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन जा सके, ठीक है। तो ये सारा बात आपको समझ में आ गया। तो चलो गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।